और वहीं देश भर में आज कार्गिल विजह दिवस मनाया हुजा रहा है। 23 साल पहले आज़ी के दिन 26 जुलाई को भारत के वीर सानिकों ने पाकिस्तान के घुस पैठियों को देश से खदेड कर अपने साहस और पराक्रम का परिच्छ दिया। वहीं इस मौके पर लखनों में कार्गिल शहीद स्मिर्थी वाटिका में कार्गिल विजह दिवस के खास अफसर पर कारिकरम का आयूजन किया गया। लखनों में को आप तस्वीरों में देख रहे हैं। तो कारगेल श्राइद इसमृती वाटिका में कारिक्रम का आयोचन रखा गया था जिसमें मुख्यमंत्री योगी आधेतनाथ पुश्पांचुली अर्पित करते हुए शर्धांचुली अर्पित करते हुए नजर आए और ये देखे तस्वीरे भी आपको दिखा रहे हैं उस कि दर्लिश सर्माजी मंकर्दीफ करते हैं आ ani प्रदेश सरकार के पूर मंत्री और मनिए एक मााने वीधायक थीॐ इस्स्टोष ट粘ंड हूं जी मानि विधायक के निरेज गोडा जी मान्ने विधायक से योगे रुखला जी माने विधायक से रग्दास महत्रा जी विधान परिशत के माने सदस्य से अविने सिंग जी पि मुकेश सर्मा जी आज के इस कारिक्रम में उपस्तित कारगिल विजय भारत माता के जिन्मान सपोतों के सरोच बेज़दान के कारण प्राप्त हुआ था उनके परिवार के सभी सम्मानित सदस्यगन और उपस्तित भायो बेहनो आज कुरा देश कारगिल विजय दिवस कायुचन कर रहा है और इस उसर पर भारत माता के उन सभी महान सपोतों की प्रदी नमन करते भी उन्हें अपनी बिनम्र सरधांजली अर्पित कर रहा है जुनोंने देश की आजादी को छोड़े रखने के लिए भारत की एकतार खंड़ता को बनाई रखने के लिए अपना सरोच बेलदान दिया है कारगिल युद्ध भी सतंद्र भारत का एक ऐसा युद्ध है जो भारत पर पाकिस्तान ने जबरन थोपा था मई 1999 में ये कारगिल युद्ध प्रारम्ब होता है और 26 जोलाए 1999 को यानि आजी के दिन 1999 को कारगिल युद्ध में भारत की विजय की गोछना भी हुई थी लेकिन इस विजय के साथ ही जहां पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान एक्सपोज हुआ था कि यह कैसे भारत के अंदर गुस्पैट करता है कैसे इसने भारत पर युद्ध जबरन थोपा है ऐसे पुरी दुनिया के लिए पाकिस्तान अपने आप में एक सिरदर्द बना हुआ है वही साथी साथ भारत के बहुत दूर जवानों के सौर और प्राकर्म को एक बार फिर दुनिया ने देखा इस उद्ध में अने एक बीर सेनिकों ने अपना सर्वोच्च बैजदान दिया था जिसमें लखनों से कैप्टन मनोज कुमार पांडे, कैप्टन आदित्य मिष्रा, लांस नायक एवलानंद दिवेधी, राई फलमें सुनील जंग, मेजर वितेश सर्मा इन सब का नाम बड़े गर्व के साथ और बड़े सम्मान के साथ पुरा देश लेता है और ही कारण है कि हमारे इन बहाद्दूर जवानों के सौर्य, उनके साहस, उनकी बीरता को ध्यान में रख करके कैप्टन मनोस पांडे को युद्ध के उपरांत उनकी आती असाधन बेरता, अदम में साहस, उतक्रिष्ट नेत्रिट्वा, ता करतब निस्ता के लिए बारते सेना का उच्चितम परंपराओं के अनरोप सर्वच वेलदान के लिए सेना का सुसर्वच सम्मान परम बेर चक्र प्रदान किया गया था प्रदेश सरकार ने देश के पहले सेनिक स्कूल का नाम, कैप्टन मनोज कुमार पांडे के नाम पर ही प्रदेश के अंदर अस्थापित किया, जो 1960 में लखनों में अस्थापित हुआ था इसके साथ इस सुविदार मेजर पत को सुसोभित करने वाले पतकालीन जो लांस नायक थे युगेंदर यादो ग्रिनेट इयर को भी परम बेर चक्र से सम्मानित किया गया मैं कारगिलिद्ध मैस, सहीद हे देश वा प्रदेश के उन सभी बहतुर जवानों की दिरता को इस सौसर पर नमन करता हूँ ता देश की रक्सा करते हुए, सहीद होने से बड़ा कोई बल्दान नहीं हो सकता इन बल्दानियों का राष्ट के प्रतिप्रेम, मात्री भूमी के लिए प्राण तक नेच्छावर करने की भावना उनका साहस बीरता आधी के बारे में सोच करके ही हर भारतवासी रुवान्ची थोड़ता है जिन्होंने मैं विशेश रुप से इस उसर पर उन माता पिता और उन परिवार के सदस्यों काविनन्दन करता हूँ जिन्होंने अपने परिवार के ऐसे बीर सपूतों को खोया है इससे बड़ा बल्दान दूसरा नहीं हो सकता पुराराष्ट उनकी प्रदी रिड़ी है और इस सवसर पर मैं उन सभी भारत माता की अमर सपूतों की परिवार जनों को इस बात के लिए आस्वस्त करता हूँ कि केंद्र और राज्य सरकार सदेव उनके साथ खड़ी है बायो बैनो आज हम कारगिल विजय दिवस को ऐसे आउसर पर आयुजित कर रहे हैं जब हमें यह वर्स देश की आजादी के अमरित महत्सों के साथ जोड़ने का एक आउसर की प्रदान करता है आप सब जानते हैं कि 15 अगस्त 2022 देश की आजादी के 75 वर्स पूर होने का भी एक आउसर है और इस आउसर पर हम सब सौभा के साली हैं कि देश की आजादी के इस अमरित महत्सों आयुजिन के साथ हमें जोड़ने का आउसर प्राप्त होगा आज़ने प्रदान मंत्री जी ने कारिकरम पुरे देश के लिए फ्लब्द कराया है कि हम यह महत्सों तो मनाएंगे लेकिन यहां महत्सों हमारे ले केवल महत्सों तक सीमित न रहे बलकि एक संकल्प दिवस भी बनजाए देश की आजादी के 75 वर्स आंगामी 25 वर्सों के एक प्रहत कार योज़ना को लेकर के हमने कारिकरना होगा ये प्रहत का रही हो ज़ना कि हमें भारत को अपने देश को कहां लेकी जाना है कैसा भारत हम चाहते हैं आने वाली पीड़ी को कैसा भारत चाहिए और उस भारत के निर्माण के लिए पुरे भारत वाश्यों को 135 करोड की आबादी को एक चुठो करके जब हम सब मिलकर के कारिक करेंगे तो उसके पैरणाम भी हम सब के सामने आएंगे और इस देश से 11 से 17 अगस्त के बीज एक विसेश अभिहान चला है यहाँ पर स्कूली बच्चे भी काभी बड़ी संख्या में उपस्तित हैं इस्कूलों के मात्यम से प्रबाद फेरियों का आयोजन अनेक रसनात्मक कारिक्तरमों को इस्कूली अस्तर पर अलगलग संस्ताओं के अस्तर पर संगठनों के अस्तर पर ब्यक्तियों के अस्तर पर आयोचित होना है जिसकी कारयोतना पहले ही सभी जला प्रसासन को प्लब्द कराया जा चुका है और यहाँ पर उकर एक छोट सा ब्रेक के लिए अब बने रहेगा नेटवर्क टैन के साथ